दिपिका पाडुकोन अपनी फिल्म छपाक के प्रमोशन के रिए हाली में बिग बॉस के घर आई थी जहां एक तरफ कल दिपिका पाडुकोन बिग बॉस 13 की कंटेस्टन्स को लेकर घर से बाहर एक जोई राइट पर निकली वही सभी घरवालों ने अपनी पेंफुल स्टोरी एस्टिड अटैक सर्वाइवर लक्ष्मिया गरवाल के साथ शेयर की जहां मदुरीमा तुली विशाल अरित्य सेंग पारश शाबना ने अपनी दर्द भरी कहानिया सुनाई वही इस दुरान आर्ती सिंग ने एक बड़ा खुलासा किया जिसे सुन कर हर एक सदस्य की आँखे नम हो गई कुशनाविशेक की वहन और गुविंदा की भांजी आर्ती सिंग शो में बताती है कि जब वो 13 साल की थी तो घर में बंद करके उनके साथ उनके सर्विंट ने रेब जैसी घिनोनी घटना को अंजाम देने की कोशिश की थी उस वक्त आर्ती अपने आपको छुडाने की कोशिश करते हुए दूसरी मंजल से कूद गई थी आर्ती जब अपनी जिंदिगी के इस किस्ते को सुना रही थी उस वक्त वो काम रही थी इसके बाद आर्ती सिंग रोने लगती हैं और घर वाले उन्हें समालने की कोशिश करते हैं पर आज भी आर्ती अपने साथ वी घटना को याद कर सहम जाती है है । झाल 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 झाल